नमस्कार, आप देख रहे हैं live cities. मैं हूं आपके साथ शिवम। एक बार फिर से पूरे देश में कोरोना संक्रमित मरीजों की जो संख्या है उसमें कई ज़्यादा इजाफा हो रहा है। अगर हम बात कर ले बिहार की तो बिहार में भी पिछले 24 घंटे में 800 से ज़्यादा जो केस हैं वो मिले हैं। ऐसे में आपको बता दें कि राजधानी पटना की अगर बात कर लिया जाए तो राजधानी पटना में भी पिछले 24 घंटे में साढ़े तीन सौ से जो संक्रमित मरीजों की संख्या है वो मिली है। ऐसे में जहाँ एक तरफ बिहार सरकार और साथ ही साथ स्वास्थ्य विभाग जो है वो इस कोरोना संक्रमण मामले को लेकर पूरे तरीके से मुस्तैद हो चुकी है। कई जगह पटना में कंटेनमेंट जोन भी बना दिए गए हैं। अब इसी तर्ज पर पटना नगर निगम जो है वो सैनिटाइजेशन की जो प्रक्रिया है वो शुरू कर दी है। आप साफ तौर पे तस्वीर में देख सकते हैं कि पटना में अलग अलग इलाकों में जो सैनिटाइजेशन की प्रक्रिया है वो नगर निगम के द्वारा शुरू कर दी गई है। तो सीधे तस्वीर जो है वो आपको हम राजधानी पटना के अलग अलग इलाकों की दिखा रहे हैं। आपको बता दें कि अगर पटना एयरपोर्ट की बात कर लिया जाए या रेलवे स्टेशन की या बस स्टैंड की, हर एक वो जगह पर जो लोग बाहर से आ रहे हैं उनका जो कोरोना का जांच है वो रैपिड टेस्ट के माध्यम से किया जा रहा है, क्योंकि लगातार जो कोरोना संक्रमित मरीजों की संख्या है उसमें इजाफा हो रहा है। ऐसे में बिहार सरकार ने कल साफ तौर पर यह फैसला लिया था कि 11 अप्रैल तक बिहार के सारे स्कूल, कॉलेजेस, कोचिंग संस्थानें बंद रहेंगी। वही साफ तौर पर 5 अप्रैल से लेकर जितने भी जो पब्लिक ट्रांसपोर्ट हैं उसमें 50% ही लोग जो हैं वो सवारी कर सकते हैं। ऐसे में एक तरफ फिर से पूरे देश में जो कोरोना की लहर है वो धीरे-धीरे फैलते ही जा रहा है। लगातार जो संक्रमित मरीजों की संख्या है उसमें इजाफा हो रहा है। इसको देखते हुए अब पटना नगर निगम भी राजधानी पटना के हर एक इलाके में जो सैनिटाइजेशन की प्रक्रिया है उसे शुरू कर दी है। तो सीधे तस्वीर जो है वो आपको हम राजधानी पटना के दिखा रहे हैं। ऐसे में आप भी अगर घर से बाहर निकल रहे हैं तो मास्क का प्रयोग ज़रूर करें, दो गज का जो डिस्टेंस है उसका पालन करें और साथ ही साथ सैनिटाइज़र का जो प्रयोग है वो करें, क्योंकि जो संक्रमित मामले हैं कोरोना के उसमें इजाफा हो रहा है। तो कहीं ना कहीं अब आपको बचने की ज़रूरत है। आप अगर बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी काम हो तभी आप घर से बाहर निकले, ना तो घर पे ही रहें, क्योंकि आए दिन आप देख रहे हैं अगर पूरे देश की ही बात कर ली जाए, अगर महाराष्ट्र की बात कर ली जाए तो महाराष्ट्र में भी पिछले 24 घंटे में पचास हज़ार से ज़्यादा जो केस हैं वो सामने निकल कर आए हैं। ऐसे में कई राज्यों में लॉकडाउन लगाने की भी स्थिति हो गई है। अगर लोग अभी सचेत नहीं होते हैं तो क्या अब ये तो आने वाले वक्त पे ही पता चल पाएगा कि जिस तरह से बिहार सरकार ने कल यह फैसला लिया है कि स्कूल, कॉलेजेस और कोचिंग जो संस्थानें हैं उसे बंद कर दी गई हैं, तो क्या फिर से एक बार बिहार में लॉकडाउन लग सकता है या नहीं। बहरहाल आप बने रहे हमारे साथ। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्द से जल्द सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।